जुल्ले टाशी डिलेक्ट नमस्ते वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं और मेरा दोस्त नोर्बू महात्मा बुद्ध के आठ उच विचारों के बारे में बताएंगे क्या नोर्बू अब तयार हो? हान जी जिग में मैं बिलकुल तयार हूँ और बहुत खुश भी ओके तो शुरू तुम से करते हैं ओके नोर्बू एक लाइन तुम सुनाओ एक लाइन में सुनाओंगा बहुत मज़ा आएगा आप लोगों ने भी सुना पहला दुख दुख का जन्व इच्छा से होता है यह विचार बताता है कि हमारे सभी दुख और पीरा हमारी इच्छाओं और लालसाओं से उत्पन होते हैं मध्यमार्ग अत्यदिक आनंद और अत्यदिक तपस्या दोनों ही रास्ते गलत हैं सही रास्ता मध्यमार्ग है जीवन में संतुलन बनाए रखना महत्वपूर्ण है 3. करुना, सभी जीवों के प्रती करुना और प्रेम का भाव रखें, करुना से भरा जीवन ही सच्चे सुख का स्रोथ है 4. अनित्य, सब कुछ अनित्य है और परिवर्तन ही संसार का नियम है, संसार में कुछ भी स्थाई नहीं है, सब कुछ बदलता रहता है 5. मनोवरत्ती, मन ही सब कुछ है, आप जो सोचते हैं, वही बनते हैं, हमारे विचार ही हमारे जीवन की दिशाते करते हैं 6. ध्यान, ध्यान सबसे बड़ा आनंद है, ध्यान मन को शांत और स्थिर बनाने का साधन है 7. समझदारी, अज्यानता ही अंधकार है, और ज्यान ही प्रकाश है, ज्यान प्राप्त करना जीवन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है 8. वानी, वानी, आपके शब्द आपके कर्म का दरपन होते हैं, हमें अपनी वानी को सयमित और सकारात्मक रखना चाहिए 9. महात्मा बुद्ध के ये विचार आज भी हमें सही मार्ग पर चलने और सच्चे सुख की प्राप्ती के लिए प्रेरित करते हैं 10. उनका जीवन और शिक्षाय हमें बताते हैं कि शान्ती, प्रेम और करुना ही सच्चे मानपता के गुन है 10. महात्मा बुद्ध के विचार जीवन में मार्ग दर्शन और प्रेरना प्रदान करते हैं 11. उनके उपदेश और विचार सदियों से लोगों को शान्ती, करुना और आत्मग्यान की और अग्रसर कर रहे हैं यहां कुछ प्रमुग बुद्ध के विचार प्रस्तुत हैं इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक, शेर, कमेंट करें मिल थैं आपसे अगला वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई